आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारूं कि कैसे आप अपने IQZ9 Android में आप अपने मुवाइल फोन के साइड वाले पाउर बटन को दबाए बिना आप अपने फोन को स्विच आफ कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जान कर रही देने वालों तो चलिए आपके वीडियो को में स्टार्ट कर लेते हैं देखिए दोस्तों आपके मुवाइल फोन के जो साइड में पाउर बटन होते हैं इसको दबाए बिना फोन को आपना स्विच आफ कर सकते हैं कैस accessibility के इस पेज में नीचे आना है, यह पर आपको यह option मिल जाता है, accessibility menu का, इस option को tap करना है, ठोब का इस तरीके से का यह page आएगा, इसमें आपको नीचे की side यह option दिया हुआ, accessibility menu shortcut, इस option के ठीक सामने देखे button है, इस button को tap करना है, इस बुटन को tap करेंगे ना तो आपका यह लापीज हाऊगा इस पीज को आपको upar करना है अपको नीचे allow को यह option है allow पर tap करना है यहाँ पर आपका यह लापीज आता है इसमको got it का यह option आपको tap करना है तो आपको жизbility menu shortcut का यह option के सामने लिए button है आपका on हो जाएगा और जैसे यह button on होता है तो आपके phone की screen पे एक यह नया button आपको show हो जाता है यानि कि add हो जाता है आपकी phone की screen पर ठीक है तो यह button आपको करना कि जो accessibility menu का जो shortcut यह button show हुआ है इस button को आपको tap करना है तो आपका इस तरीके से छोटे page में यह open हो जाता है इस page को आपने left or right ऐसे slide कर सकते हैं क्योंकि इसमें और भी option होते हैं अब देखे आपको करना क्या है यह जो option है इसमें power का यह option टैप करना है तो आपका इस तरीके से पेज आएगा इस page में नीचे option है power off का power off पे tap करेंगे इस से आपका phone जो switch off हो जाएगा ठीक है तो यह एक तर heading का आप अपने phone में जरूर यूज कर गए देखेगा ठीक है ना